गुरुदेव के साथ बातचीत के कुछ प्रसंग। श्री लक्ष्मण अग्रवाल, बिलासपुर। सन बयासी में शक्तिपीठ उद्घाटन दौरे पर मैं भी जब गुरुवर के साथ चला, तब मन में जो प्रश्न उभरते समाधान उनसे प्राप्त कर लेता। मेरी जिज्ञासा उन्हें भी अच्छी लगती, वह बिना झिड़के न केवल उत्तर देते बल्कि विस्तार से समझाते भी। मैंने पूछा, गुरुदेव, कहा जाता है कि जूठन छोड़ना पाप है, फिर भी बहुत लोग जूठन छोड़ते हैं, ऐसा क्यों? गुरुजी, बेटा, आजकल अन्न हम पैसे से खरीदते हैं, इसलिए लोग उसकी तुलना पैसे से करते हैं, जूठन छोड़ देते हैं और उसे फेंक देते हैं, किंतु यह वास्तविकता नहीं है, पैसे से अन्न खरीदा नहीं जा सकता। अन्न धरती माता अपनी छाती चीर कर देती है, कोई उसका अपमान करता है तो धरती माँ दुखी होती है और दूसरे जन्म में उसे अन्न के लिए तरसाती है। प्रश्न, गुरुदेव, वकालत करने वाले वकील झूठ सच बोलकर सही को गलत और गलत को सही ठहरा देते हैं, यह उनका पेशा है, क्या उन्हें पाप नहीं पड़ता? इतने में एक कुत्ता लंगड़ाता हुआ बीच सड़क से में कहीं आ गया। गुरुदेव बोले, देख बेटा, यह कुत्ता पूर्व जन्म में वकील था, अब अपने झूठ सच का हिसाब चुकता कर रहा है, जिसका गलत किया वह पीट रहा है। अपना भोग तो हर व्यक्ति को भोगना ही पड़ता है, अन्यथा कोई सत्कर्म ही क्यों करता। प्रश्न, मैं काफी दुखी होकर बोला, गुरुदेव, मैंने बहुत प्रयत्न किया किंतु फिर भी अपने किसी परिजन को गायत्री परिवार का ना बना सका। बेटा, इससे तू क्यों दुखी होता है? इस सब की प्राप्ति के लिए भी प्रारब्ध चाहिए, यह भी हर किसी के भाग्य में नहीं होता। राम रावण युद्ध के बाद दोनों सेनाओं के बीच अमृत वर्षा हुई थी। बानर भालू जी उठे, राक्षस नहीं, क्योंकि वे चित्त पड़े थे। अर्थात बानर भालू विवेकपूर्ण बातें सुनते थे, उन्होंने विवेक का साथ दिया। दूसरा पक्ष अंधवादी का था, अतः केवल अपने स्वामी की आज्ञा का पालन किया, भले ही वह गलत था। तुलसी जी ने तभी तो कहा है, अमृत वृष्टि भई दुहू दल ऊपर, जिए भालू कपी नहीं रजनीचर। इसलिए तू अपना काम करके अपना कर्तव्य पूर्ण कर। तू दूसरों को अच्छाई ग्रहण करने कहेगा तो तुझे स्वयं तो अच्छाई अपनानी ही पड़ेगी। इस प्रकार कम से कम तू तो सुधरा रहेगा, अन्यथा तू भी दूसरों के समान बन जाएगा। इसलिए दुखी मत हो, अपना काम साहित्य प्रचार कर। बेटे, आज सब लोग जनशक्ति धन शक्ति तो अर्जित करते हैं, किंतु आध्यात्मिक शक्ति अर्जित नहीं करते, ना ही उसका महत्व जानते हैं। यदि महत्व जानते तो उसे अर्जित करने का प्रयत्न करते। डॉक्टर अमल कुमार दत्ता। समय समय पर मैं गुरुदेव से आध्यात्मिक प्रगति के लिए प्रश्न पूछते रहता था। मैंने पूछा, गुरुदेव, आप सदैव सतत विभिन्न प्रकार के संकल्प कराते रहते हैं, यदि इस बीच किसी का किसी का शरीर ना रहा व संकल्प अधूरा रहा तब क्या होगा? गुरुदेव, बेटे, शांति कुंज एक ऐसा स्थान है जहाँ जो भी सत्संकल्प किए जाएंगे पूर्ण होंगे। बस आपका पूर्ण प्रयास होना चाहिए। यदि संकल्प के बीच शरीर ना भी रहा तो भी मैं उसे पूर्ण कर दूंगा।
प्रश्न, और यदि शरीर रहते संकल्प टूट जाए, तब क्या करें? गुरुदेव, फिर वही संकल्प करना चाहिए। प्रश्न, साधारण व्यक्ति जिसमें साधारण संस्कार हैं, हम अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए क्या करें? गुरुदेव, सतत संबंध, सतत प्रयास। प्रश्न, आत्मा की आवाज़ कैसे सुनी जाए? गुरुदेव, अपना परिष्कार कर श्रद्धा विश्वास से जीवन का आदर्श लक्ष्य तथा आत्मीयता के विस्तार करके सुनी जा सकती है। प्रश्न, दुख कैसे दूर किया जाए? गुरुदेव, अज्ञान, अभाव और आसक्ति को हटाकर दुख दूर किए जा सकते हैं। प्रश्न, क्या तृतीय विश्व युद्ध होकर रहेगा? बड़ी शक्तियाँ बिना युद्ध के मानेंगी? गुरुदेव, बेटे, जो लोग भविष्य कथन में विश्वास करते हैं वे नोट कर लें, इस बार विश्व युद्ध नहीं होगा। बड़ी शक्तियाँ कौन होती हैं? बड़ी शक्तियों को भी टक्कर मारी जा सकती है। गोवार्च्योव कौन होता है? डॉक्टर दत्ता ने बताया कि कुछ दिन बाद गोवार्च्योव ने स्वयं ग्लासनोस्त एवं पेरिस्ट्रोइका पारदर्शिता व सहकार की घोषणा की। अन्यथा रशिया आयरन कर्टेन अर्थात लोहे के पर्दे वाला देश कहलाता था। वहाँ क्या हो रहा है किसी को नहीं मालूम था। बाद में गोवार्च्योव को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। उन दिनों अमेरिका ने भी स्टार वॉर की पूरी तैयारी कर रखी थी। तेरह फरवरी 1986 की वसंत पंचमी को गुरुदेव ने कहा, स्टार वॉर को मैं ध्वस्त कर दूँगा। इस घोषणा के ठीक एक माह बाद नासा के व अन्य हजारों वैज्ञानिकों ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया कि वे स्टार वार के लिए काम नहीं करेंगे और इस प्रकार अमेरिका की स्टार वार की योजना फेल हो गई। प्रश्न, गुरुजी, क्या इस थोड़े थोड़े अंशदान से शांति कुंज का खर्च पूरा हो जाता है? गुरुदेव, बेटे, इस विषय पर तू अपना दिमाग मत लगा, इतना खर्च कहाँ से पूरा होता है, यह जानकर तेरा दिमाग चकरा जाएगा। यहाँ पैसा केवल आदमियों से नहीं आता, अन्य दिव्य स्रोतों से भी आता है, अतः तुझसे जितना कहा जाए उतना ही कर। शांति कुंज विद्यालय के उद्घाटन के पहले गुरुदेव ने कहा था। प्रश्न, गुरुदेव ने जब ध्यान के समय 24 बार गायत्री मंत्र बोलने की शुरुआत की, तब मैंने पूछा था, गुरुदेव, हम आपके साथ जब मन ही मन मंत्र बोलते हैं तो इसका प्रभाव अधिक होगा? गुरुदेव, निश्चित बेटे, मेरे साथ गायत्री मंत्र बोलने वाले को एक मंत्र बोलने से एक हजार मंत्र का लाभ होगा, क्योंकि मैं केवल बैखरी वाणी से नहीं, मध्यमा व परावाणी से भी मंत्र बोलता हूँ। क्या कुंभ में हिमालय की बड़ी हस्तियाँ भी आती हैं? श्री शांतिलाल आनंद, घटना सन छियासी की है। परम पूज्य गुरुदेव तब सूक्ष्मीकरण साधना से निकले ही थे। श्री शांतिलाल जी बताते हैं कि कुंभ का समय था। मैं अपने एक मित्र कार्यकर्ता के साथ तीन चार दिन के लिए शांति कुंज आया था। गुरुदेव हम दोनों को प्रायः सुबह शाम बुलवा लेते। तब चौका ऊपर ही था, वहीं खाना बनता, छत पर ही बैठकर सब खाना खाते। गुरुजी का बुलावा ना आ जाए, इस भय से हम लोग पहले ही खाना खाकर निपट लेते थे। एक दिन पूज्यवर के पास बैठे हुए मुझे एक प्रश्न सूझा। मैंने कहा, गुरुजी, एक प्रश्न पूछूँ? उन्होंने कहा हाँ बेटा, जो भी पूछना है पूछो, बिल्कुल पूछो। मैंने कहा, हमने सुना है गुरुजी, कुंभ के मेले में हिमालय से ऋषि मुनि व अन्य बड़ी बड़ी हस्तियाँ भी कुंभ में स्नान करने आती हैं, क्या ये सच है? हाँ बेटा, ज़रूर आएँगी। ये सभी हस्तियाँ स्नान के लिए आएँगी, पर किसी को नज़र नहीं आएँगी। ये सूक्ष्म रूप से हवा में उड़ते हुए आती हैं और स्नान करके वापस चली जाती हैं। मैंने पूछा, ऐसे ही दादा गुरुजी भी आएँगे? गुरुदेव ने कहा हाँ यह जो तखत देख रहे हो ना, स्नान के बाद इसमें आकर हमारे पास दादा गुरुजी बैठेंगे, हमारा वार्तालाप होगा और वे वापस सूक्ष्म रूप से चले जाएँगे, किसी को नज़र नहीं आएँगे। मेरी शंका का समाधान स्वयं गुरुदेव के श्रीमुख से हो चुका था। कुंभ की महत्ता, पौराणिक सत्यता सुनकर मन में किसी प्रकार की कोई शंका नहीं रह गई थी। पूज्य गुरुदेव विशिष्ट व्यक्तियों की दृष्टि में सिद्ध गोदड़ी महाराज की भविष्यवाणी, नंदी चौधरी हल्द्वानी 1970 में अपनी बहन के पास जोशी मठ गई थी। अक्टूबर माह में दीपावली के दिन थे। विदित हुआ कि धौली गाँव नीति घाटी में तपोवन के समीप एक सिद्ध गोदड़ी महाराज रहते हैं। महाराज अपना अधिकांश समय तपस्या में एक गुफा में व्यतीत करते हैं। सौभाग्यवश वहाँ जाने पर हमें उनके दर्शन हो गए। है कि सिद्ध महाराज 200 वर्ष से भी अधिक की अवस्था के हैं। उन्होंने मुझसे कहा, बेटी, तुम लड़की नहीं, लड़का हो। कलयुग की अवतार शक्ति आंवलखेड़ा में अवतरित हो चुकी है। कभी अभी दुनिया को पता नहीं है, पंद्रह वर्ष पश्चात तुम उनके दर्शन करोगी। समय के साथ साथ मैं इस बात को भूल गई। वर्ष उन्नीस सौ पिचासी छियासी में नैतिक शिक्षा के प्रशिक्षण कार्यक्रम में मुझे शांति कुंज हरिद्वार जाने का अवसर प्राप्त हुआ। पूज्यवर के एवं वंदनीय माता जी के दर्शन किए और अल्मोड़ा वापस आ गए। किंतु उस समय सिद्ध महाराज की बात का कुछ ध्यान नहीं आया। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में पर्व पर वंदनीय माता जी का प्रवचन सुना। प्रवचन में जब गुरुदेव के जन्म स्थान, शिक्षा इत्यादि के संबंध में सुना तो अनायास ही सिद्ध बाबा गोदड़ी महाराज की बात याद आ गई। मन ने कहा, बस यही भगवान है और गुरुदेव एवं माता जी के प्रति श्रद्धा दृढ़ हो गई। आज भी मैं प्रतिपल उनकी प्रेरणा व जीवन में शांति और सुरक्षा अनुभव करती हूँ। देवराहा बाबा। देवराहा बाबा भारत के मान्य संत रहे हैं। बड़े बड़े उद्योगपति एवं राजनेता उनका दर्शन पाने के लिए लालायित रहते थे। जब कभी कोई गायत्री परिवार के परिजन उनके दर्शन करने पहुँचते थे तो वे बड़ी प्रसन्नता व्यक्त करते हुए उन्हें खूब प्रसाद और आशीर्वाद देते थे।
पूज्य गुरुदेव के बारे में पूछने पर वे बड़े भाव भरे सम्मान युक्त शब्द में कहा करते थे। श्री शिव प्रसाद मिश्रा जी, एक बार मैं और मेरा एक मित्र के पी श्रीवास्तव देवराहा बाबा जी से मिलने गए। हम लोग बाबा जी के मचान तक पहुंचकर उनके एक शिष्य से बोले कि स्वामी जी को कहें कि पंडित श्री राम शर्मा के शिष्य आए हैं, आपको प्रणाम करना चाहते हैं। संदेश मिलने पर स्वामी जी ने दर्शन दिए और बोले, अरे पंडित श्री राम शर्मा आचार्य के बच्चों को हमारा प्रणाम प्रणाम प्रणाम। हमने मन ही मन सोचा, स्वामी जी हमें प्रणाम क्यों कह रहे हैं? तब तक स्वामी जी स्वयं ही बोले, आचार्य जी के शिष्य हो तुम, महाकाल के शिष्य हो तुम, युग देवता के शिष्य हो तुम, सामान्य नहीं हो। हम प्रणाम कर रहे हैं तो सोच कर ही कर रहे हैं, तुम्हारे गुरु श्री राम नहीं, स्वयं राम हैं। हम लोगों को वहाँ तक जाते जाते भूख लग गई थी, सो मन में ठान कर गए थे कि संतों के पास खूब फल आदि रहते हैं, कुछ तो खाने को मिलेगा ही। बाबा जी की बात सुनने के पश्चात हमारा ध्यान भूख की ओर गया। तब तक बाबा जी बोले, इनको भूख लगी होगी, इनको खाने को दो। आदेश पाकर उनका शिष्य संतरे ले आया और दो दो संतरे हम लोगों को दिए। इस पर बाबा ने कहा, दो दो क्या देते हो, हाथ भर भर कर दो। हम लोग झोली भर भर कर प्रसाद लेकर आए और पेट भर संतरे खाए। कुछ दिन बाद हम पुनः उनसे मिलने गए। तब हमने उनसे कहा, कुछ पूज्य गुरुदेव के बारे में बताइए। तो वो बोले, तुम उनके पास से आए हो, तुम बताओ, मैं क्या बताऊं। हमने कहा, हमारी दृष्टि बहुत स्थूल है, आपकी दृष्टि सूक्ष्म है, आप उनके बारे में हमें समझाएं। तो वे बोले, जिनका मैं अपने हृदय में निरंतर ध्यान करता रहता हूँ, वे हैं तुम्हारे गुरु आचार्य श्री राम। बाबा के उक्त कथन में कितनी गहराई है, यह कौन समझ पाता। संत सहज ही दूसरों को सम्मान देते रहने के अभ्यस्त होते हैं। इसी संत सुलभ शिष्टाचार के अंतर्गत लोग उनकी उक्त अभिव्यक्तियों को लेते रहे। एक और तथ्य है, पूज्य गुरुदेव के शरीर छोड़ने के कुछ दिन बाद ही बाबा ने भी शरीर छोड़ दिया। इसे भी एक संयोग कहा जा सकता है, लेकिन निम्न संस्मरण से उनके कथन और परस्पर संबंधों की गहराई प्रकट हो जाती है। श्री राम चले गए, अब मैं शरीर रखकर क्या करूंगा। बाबा के शरीर छोड़ने के बाद उनके एक अनन्य शिष्य आईएएस अधिकारी जब पहली बार शांति कुंज पहुंचे तो चर्चा के दौरान उन्हें पूज्य गुरुदेव द्वारा शरीर त्याग की तिथि पूछी। हमने बताया, पूज्य गुरुदेव ने 2 जून 90 को शरीर छोड़ा। सुनते ही उनके मुख से सहज ही निकल पड़ा, देखो यही बात थी। पूछने पर उन्होंने अपना संस्मरण सुनाया। बाबा के देह त्यागने से कुछ दिन पहले वे बाबा से मिले थे, तो बातचीत के दौरान बाबा बोले, अब शरीर रखने का मन नहीं है। हमने पूछा, क्यों महाराज? तो अपने हाथ की खाल पकड़कर खींचते हुए कहा, अब ये चाम रखकर क्या करेंगे, आत्मा तो चली गई। मैंने कहा, महाराज बात समझ में नहीं आई, आत्मा कैसे और कहाँ चली गई? तो बाबा बोले, अरे वे श्री राम चले गए ना, अब ये शरीर रखकर क्या करूँगा। और कुछ ही दिनों बाद 19 जून 1990 को बाबा ने शरीर छोड़ दिया। वंदनीय है यह दिव्य प्रेम और वंदनीय है उसे धारण करने वाले महापुरुष। महात्मा आनंद स्वामी सरस्वती। महात्मा आनंद स्वामी आर्य समाज के सर्वमान्य संत रहे हैं।
पूज्य गुरुदेव के साथ उनके बड़े गहरे आत्मीय संबंध रहे हैं। जब कभी दोनों की प्रत्यक्ष भेंट होती तो श्री रामचरित मानस की चौपाई मुनि रघुवीर परस्पर नवही चरितार्थ होती दिखती थी। स्वामी जी पूज्य गुरुदेव से उम्र में 25 वर्ष बड़े थे। पूज्य गुरुदेव उन्हें प्रत्यतुल्य कहकर प्रणाम करते थे। गुरुदेव के प्रति उनके भाव बड़े गहरे थे, इसलिए वे स्वयं उम्र में बड़े एवं संन्यासी वेश में होते हुए उम्र में छोटे और गृहस्थ वेश वाले आचार्य श्री को प्रणाम करते थे। पूज्य गुरुदेव उन्हें मना करें तो बड़े अधिकार पूर्वक कहते थे, प्यारे आचार्य जी, मुझे रोकिए मत, यह मेरी श्रद्धा का प्रश्न है। उनका पूज्य गुरुदेव को नमन करना केवल सामने का शिष्टाचार ही नहीं था, उनका स्थायी भाव था, जिसे वे उनकी पीठ पीछे भी स्पष्ट शब्दों में व्यक्त कर दिया करते थे। कई दशक पूर्व कानपुर के फूलबाग में आर्य समाज का कोई बड़ा समारोह हो रहा था। वहाँ किसी विद्वान ने देश के सांस्कृतिक ह्रास का ज़िक्र करते हुए कह दिया, आज व्यक्तित्व का धनी ऐसा कोई व्यक्ति नहीं दिखाई देता जिसे श्रद्धा से नमन करने का भाव बने। इस पर महात्मा आनंद स्वामी जी ने बिना किसी ला, आ, लाग लपेट के पूज्य गुरुदेव का संदर्भ देते हुए कहा, ऐसा ना कहें, आज भी ऐसा व्यक्ति है जो मुझसे उम्र में काफ़ी छोटा है और गृहस्थ आश्रम में है, फिर भी मैं उसे श्रद्धा सहित नमन करता हूँ। आर्य समाज के शताब्दी समारोह के दौरान दिल्ली का ही प्रसंग है। आर्य समाज के कुछ वरिष्ठ प्रतिनिधियों से स्वामी जी की चर्चा चल रही थी। विद्वानों ने कहा कि आर्य समाज को अब धर्म तंत्र के माध्यम से जन चेतना को जागृत करने का अभियान प्रारंभ करना चाहिए। महात्मा जी मुस्कुराए और बोले, धर्म तंत्र से लोक शिक्षण की बात कर रहे हो? यह विद्या सीखनी है तो आचार्य श्री राम के चरणों में जाकर बैठो। प्रस्तावकर्ता आर्य समाजी विद्वान पूज्य आचार्य श्री द्वारा गायत्री माता के चित्र और मूर्तियाँ स्थापित कराए जाने से सहमत नहीं थे। महात्मा आनंद स्वामी की बात को काटते कैसे? बात को घुमाकर बोले, जी हाँ, आचार्य जी ने इस दिशा में बड़ा सराहनीय काम किया है, लेकिन वे गायत्री की मूर्ति का समर्थन करते हैं। स्वामी जी ने तत्काल उत्तर दिया, अरे, बच्चों की आस्था जगाने के लिए प्रतीक रख देते हैं तो क्या बुरा करते हैं? यह प्रसंग महात्मा आनंद स्वामी जी ने हरिद्वार सप्तऋषि क्षेत्र के स्थित व्यास आश्रम में बड़ी प्रसन्न मुद्रा में पूज्य गुरुदेव के सामने स्वयं सुनाया था। गुरुदेव भी आध्यात्मिक दृष्टि से महात्मा आनंद स्वामी जी के बारे में यह कहते रहे, उनके साथ महात्मा शब्द जुड़ना सार्थक है, इसलिए वे स्वामी जी को सम्मान देने में और अपनी ओर से पहल किया करते, किंतु स्वामी जी पूज्य गुरुदेव के दिव्य स्वरूप को समझकर लौकिक दृष्टि से स्वयं में से आयु में छोटे और गृहस्थ होते हुए भी उनको श्रद्धापूर्वक नमन करते थे। पूज्य गुरुदेव के प्रति उनका दृष्टिकोण कैसा था, यह तथ्य निम्नांकित दो प्रसंगों को एक साथ समझने से स्पष्ट हो सकता है।
शांति कुंज के बड़े भाई बताते हैं कि एक बार स्वामी जी हरिद्वार प्रवास के दौरान शांति कुंज पधारे। शिविरार्थियों के बीच पूज्य गुरुदेव उन्हें स्वयं लेकर पहुँचे। दोनों साथ साथ मंच पर विराजे थे। स्वामी जी ने उद्बोधन के क्रम में अपनी उत्तराखंड यात्रा का प्रसंग सुनाया। हम हिमालय यात्रा पर गए थे। प्रातः स्नान ध्यान के बाद पर्वतों का हिमाच्छादित मनोहारी दृश्य देख रहे थे। गंगोत्री से ऊपर जाते समय देखा कि एक जगह हिमाच्छादित क्षेत्र के बीच एक चट्टान जैसी है जिस पर बर्फ नहीं जमी थी। मैंने गाइड से पूछा कि इसका क्या कारण है। गाइड ने पदार्थ विज्ञान के अनुसार कुछ तर्क देने का प्रयास किया जो मेरे गले नहीं उतरा। मैंने कहा, यह बचकानी बातें छोड़ो, कोई ठोस बात पता हो तो बताओ। तब गाइड ने बताया कि ठोस बात क्या है यह तो नहीं जानता, लेकिन इस क्षेत्र की मान्यता यह है कि इस स्थान पर कभी शिव जी ने तप किया था, इसलिए यहाँ कभी बर्फ नहीं जमती, चाहे जितना हिमपात होता रहे। सुनकर मैंने उस स्थान को ध्यान से देखकर कहा, वहाँ चल सकते हो? गाइड दुर्गम क्षेत्र कहकर कतराया। कुछ हमारे प्रभाव के कारण, कुछ धन के लालच से आग्रह करने पर वह तैयार हो गया। दो घंटे के कठिन परिश्रम के बाद किसी तरह हम वहाँ पहुँच गए। वहाँ पहुंचकर मैं ओम का ध्यान करने बैठा तो मुझे आचार्य जी व माता जी दिखाई दिए। मुझे आश्चर्य हुआ। मैंने फिर ध्यान करने का प्रयास किया तो मुझे फिर वहाँ आचार्य जी और माता जी की उपस्थिति का आभास हुआ। मेरे बच्चों, मेरी कुड़ियों, तुम लोग समझ सकते हो कि आचार्य जी कौन हैं। श्री शिव प्रसाद मिश्रा जी अपनी आँखों देखे संस्मरण बताते हुए कहते हैं कि एक बार महात्मा आनंद स्वामी सरस्वती जी हरिद्वार आए हुए थे और व्यास आश्रम में ठहरे थे। गुरु जी ने मुझसे कहा, जा शिव प्रसाद, देखकर आ तो महात्मा जी आश्रम में हैं कि नहीं। मैं व्यास आश्रम गया। स्वामी जी मुझे देखते ही बोले, आचार्य जी को बोल देना आनंद स्वामी नहीं है, यहाँ नहीं है। तू नहीं बोलेगा तो वे यहाँ आ जाएँगे मेरे पास। वे उनके समय को बहुत महत्व देते थे और अक्सर स्वयं ही गुरुदेव से मिलने शांति कुंज आ जाया करते थे। फिर मुझे प्रायश्चित स्वरूप अनुष्ठान करना पड़ेगा। इतने में हाथों में फलों का टोकरा लिए हुए स्वयं गुरुजी पहुँच गए। महात्मा आनंद स्वामी उनके चरण छूने के लिए आगे बढ़े। गुरुजी ने तुरंत अपने पांव पीछे समेट लिए और उनके चरण स्पर्श करने के लिए आगे बढ़े। इस पर महात्मा जी सिद्धासन लगाकर बैठ गए और बोले, देखो आचार्य जी, आप पांव नहीं पड़ने दोगे तो लो हम सिद्धासन लगाकर बैठ गए। गुरुदेव बोले, बाबा आप ऐसी जिद क्यों करते हो? आपने तो हठ योग की साधना यहीं पर शुरू कर दी। महात्मा जी बोले, मैं तो हूँ ही हठ योगी। हार कर गुरुजी ने पांव सामने किए। उन्होंने तुरंत प्रणाम किया। गुरुदेव ने भी तुरंत बिना एक पल गवाए महात्मा जी को प्रणाम किया। इस पर महात्मा जी बोले, अब क्या, अब क्या, अब तो हम जीत ही गए।
प्रकार दोनों संतों में परस्पर प्रणाम के लिए अक्सर होड़ रहती थी। महात्मा जी शांति कुंज आते, तब भी कौन पहले चरण स्पर्श कर ले, दोनों संत इसी प्रयास में रहते। कभी कभी गुरुजी उनसे परिहास भी करते, स्वामी जी आप तो संन्यासी हैं, हम आपके शिष्यों को बता देंगे आप एक गृहस्थ को चरण स्पर्श करते हैं। तो स्वामी जी मुस्कुराते हुए कहते, आचार्य जी आप कितना भी छिपाएं पर हमने आपको पहचान लिया है। माँ आनंदमयी। एक बार गुरुजी माता जी रिक्शा में बैठकर कहीं जा रहे थे। मेरे मन में आया कि मैं भी देखूं गुरुजी कहाँ जा रहे हैं। मैं साइकिल पर उनके पीछे पीछे हो लिया। थोड़ा डर भी लग रहा था, कहीं देख लिया तो, पर मैं चलता गया। देखा तो वे माँ आनंदमयी के आश्रम में पहुंचे हैं। मैं थोड़ा दूर में रहकर देखता रहा। मैंने देखा माँ आनंदमयी उन्हें देखते ही प्रसन्नता से भर गई और बोली, आइए आइए माताजी पिताजी आइए। गुरुजी बोले, माँ तो आप हैं। इस पर वे बंगाली भाषा में बोली, आमी जानी के बाबा के माँ। मैंने केवल इतना ही देखा कि उन्होंने गुरुजी माताजी के चरण पखारे और गुरुजी माताजी को भीतर ले गई। तो मैं नहीं जा सकता था, इसलिए बाहर से ही लौट आया। श्री शिव प्रसाद मिश्रा जी। राज्यपाल महामहिम चेन्ना रेड्डी। हिमालय से विशेष तप शक्ति लेकर गुरुजी ने शांति कुंज लौटकर देव संस्कृति के अभियान 21वीं सदी उज्जवल भविष्य को कार्य रूप देने हेतु प्राण प्रत्यावर्तन सत्र आरंभ किए थे। इन्हीं में से एक सत्र में भाग लेने का मुझे अवसर मिला। इसी बीच एक दिन उत्तर प्रदेश के तत्कालीन राज्यपाल महामहिम चेन्ना रेड्डी शांति कुंज पधारे। उनके आगमन पर शांति कुंज में एक सभा का आयोजन हुआ। गुरुदेव ने देव संस्कृति की मीमांसा करते हुए उसके वर्तमान विकृत स्वरूप की जो व्याख्या की, उसकी दयनीय दशा पर बोलते हुए स्वयं गुरुदेव कई बार सजल नयन हो गए थे। हमने देखा उनका विद्वतापूर्ण विवेचन और भावी योजना सुनकर स्वयं राज्यपाल महोदय भी सजल नयन हो गए थे। अपने धन्यवाद भाषण में राज्यपाल महोदय ने उनके भाष्य को सहारा व कहा कि आज मैं अपने जीवन में प्रथम बार एक महान संत तपस्वी और भारतीय संस्कृति के सच्चे उपासक के दर्शन कर पाया हूँ। इसके बाद वे सदा के लिए गुरुजी के अनुयायी बन गए। श्री निरंजन नाथ आचार्य। श्री निरंजन नाथ आचार्य का व्यक्तित्व अनोखा था। पूज्य गुरुदेव जब हिमालय से लौटकर शांति कुंज रहने लगे तो वे अक्सर उनसे मिलने हरिद्वार पहुंच जाया करते थे। उस समय वे विधानसभा अध्यक्ष थे। श्री हरदेव जोशी मुख्यमंत्री थे और श्री भैरव सिंह शेखावत विरोधी दल के नेता थे। एक बार वे अपनी कार में अपने साथ श्री जोशी जी एवं शेखावत जी दोनों को एक साथ बिठाकर पूज्य गुरुदेव से मिलाने ले आए। उन दिनों वानप्रस्थ सत्र चल रहे थे। पूज्य गुरुदेव के पास तीनों नेता एक साथ मंच पर बैठे। उस समय भी श्री आचार्य जी ने मंच से यही कहा था कि मैं परम पूज्य गुरुदेव के पास पहली बार कोई अच्छी नीयत से नहीं पहुंचा था, लेकिन उनके अद्भुत व्यक्तित्व ने मुझे अपना अनन्य अनुयायी बना लिया।
सन 1960-70 की बात है, जब वे पूज्य गुरुदेव से पहली बार मिले थे। पूज्य गुरुदेव की मथुरा से विदाई का समय निकट आ रहा था। देश में जगह जगह बड़े बड़े यज्ञायोजन किए जा रहे थे, जिनमें पूज्य गुरुदेव भी पहुँच रहे थे। ऐसे ही एक आयोजन की तैयारी राजस्थान की राजधानी जयपुर में चल रही थी। वहाँ की प्रमुख कार्यकर्ती श्रीमती चंद्रमुखी देवी रस्तोगी प्रबुद्ध जनों को भी यज्ञायोजन में भागीदारी के लिए आमंत्रित कर रही थीं। श्री निरंजन नाथ आचार्य उन दिनों राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष स्पीकर थे। वे बड़े विद्वान, विचारक एवं लेखक और स्वभाव के ठसकीले व्यक्ति थे। श्रीमती रस्तोगी बहन जी उनके पास गईं और पूज्य गुरुदेव का परिचय देते हुए यज्ञ आयोजन में पधारने का आमंत्रण दिया। श्री निरंजन आचार्य जी अपने उसी ठसकीले अंदाज में बोले, बहन जी, आप गलत जगह पहुँच गई हैं, मैं तो नास्तिक किस्म का व्यक्ति हूँ। परंतु श्रीमती रस्तोगी भी कम नहीं थी। उन्होंने उत्तर दिया, भाई साहब, हम बहुत ठीक जगह पहुँचे हैं, हमें पता है आप आस्थाहीन नहीं हैं, लेकिन जिन कारणों से आप स्वयं को नास्तिक कहते हैं, उन कारणों का निवारण भी तो ज़रूरी है। उसका सुयोग बन रहा है। पूज्य गुरुदेव जी मथुरा से विदाई के पूर्व तक पूज्य गुरुदेव के लिए पूज्य आचार्य जी संबोधन ही प्रचलित था, पधार रहे हैं, आप आयोजन में अवश्य पधारें। ऐसे उत्तर की श्री निरंजन आचार्य जी को उम्मीद नहीं थी। उन्होंने प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। आयोजन के दौरान पूज्य गुरुदेव से मिले, प्रवचन सुने, व्यक्तिगत स्तर पर चर्चाएँ भी की और फिर वे उनके मुरीद बन गए। फिर गायत्री तपोभूमि पहुंचकर भी आचार्य जी के विदाई सम्मेलन में चारों दिन 16 से 20 जून 1971 मथुरा में रहे। पूज्य गुरुदेव के संबंध में अपने भाव व्यक्त करते हुए उन्होंने एक पुस्तक लिखी, पूज्य आचार्य जी के सानिध्य में। उनके प्रथम पृष्ठ पर समर्पण पद में उन्होंने लिखा है, मैं पूज्य आचार्य जी के पास आया था अपने ज्ञान का अहंकार लेकर और बैठ गया उनके चरणों में अपनी सारी श्रद्धा समर्पित करके। काम कोटिपीठ के शंकराचार्य श्री जयेंद्र स्वामी जब शांति कुंज पधारे तो उन्होंने ऋषि युग्म के दर्शन किए। संतों की मंडली में उन्होंने अपनी अभिव्यक्ति दी। वह समय समय पर कहते भी रहे कि आचार्य जी का एकाकी पुरुषार्थ सारे संत समाज की सम्मिलित शक्ति के स्तर का है। उन्होंने गायत्री व यज्ञ प्रतिबंध रहित करने के निमित्त जो कुछ भी किया वह शास्त्रों के अनुसार ही था। यह प्रशंसा कुंभ में पधारे पंडित गणों तक पहुँची और वे चौंके। उन्होंने प्रश्न किया, आचार्य जी ने क्या शास्त्रों की अवहेलना कर जिस तिस को गायत्री दीक्षा नहीं दी, क्या आप इसे उचित मानते हैं? इस पर संत श्री का कहना था कि शास्त्र विधि शास्त्र के अनुशीलन से निर्धारित होती है, शास्त्र को शस्त्र बना लेने से नहीं। आचार्य जी ऐसे युग पुरुष हैं जिनका हर कार्य शास्त्र सम्मत विधि सम्मत माना जाना चाहिए। ऐसा कहकर उन्होंने उत्तर दिशा में नमन किया और कहा, मेरा उन्हें बारंबार नमन है। सभी पंडितगण निरुत्थित थे। स्वामी विशुद्धानंद जी महाराज, हिमालय निवासी त्रिकालदर्शी परम सिद्ध महाराज जी ने पूज्यवर के विषय में दिसंबर ने उन्नीस सौ सत्तावन की अखंड ज्योति में अपने विचार व्यक्त किए हैं। उन्होंने कहा, आचार्य की नस नाड़ियाँ फौलाद की हैं। विगत तीस वर्षों में घनघोर तप करके उन्होंने अपने आप को अष्ट धातु का बना लिया है। हिमालय जैसी उदार हृदय एवं मानसरोवर जैसी निर्मल, ये दोनों गुरुदेव व माताजी आत्माएँ हैं। असंख्यों को पार कराने वाले वे अनुभवी मल्लाह हैं। वे महान ही पैदा हुए हैं, महानता के साथ जी रहे हैं और उनका अंत भी महान होगा। करपात्री जी महाराज, जिनने सनातन धर्म की गरिमा स्थापित करने का महत्व पुरुषार्थ संपन्न किया, अनेकों ग्रंथ इस विषय पर लिखे जिन्हें हिंदू धर्म का एक अधिकारी विद्वान माना जाता रहा है। उन्होंने अपने भाव भरे उद्गार इस रूप में व्यक्त किए हैं। आचार्य जी इस युग में गायत्री के जनक हैं। उन्होंने गायत्री को सबकी बना दिया। यदि इसे मात्र ब्राह्मणों की मानकर उन्हीं के भरोसे छोड़ दिया गया होता तो अब तक गायत्री महाविद्या संभवतः लुप्त हो जाती। स्वामी अखंडानंद जी सरस्वती के रूप में विख्यात करपात्री जी के गुरु भाई एक महान संत सिद्ध पुरुष हैं। बिरला परिवार उन्हें गुरु रूप में मानता रहा। सभी ग्रंथों पर उनको समान महारत प्राप्त थी। अनेकों बार पूज्य गुरुदेव से उनकी मुलाकात हुई। पूज्यवर के बारे में ऐसी संत स्तर की सत्ता की अभिव्यक्ति थी, जो गायत्री का गंगा जल की तरह सेवन करना चाहते हों, वे आचार्य जी का मार्ग अपनाएँ। यह आसान है और निरापद भी। आचार्य जी ने तो यज्ञ को भी देवदर्शन की तरह सुलभ बना दिया है। श्री जुगल किशोर बिरला बिरला परिवार जो आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की ख्याति व्यापार क्षेत्र में बढ़ा रहा है, इन्हीं से आरंभ हुआ था। बिरला जी की धर्म के प्रति रुचि, सत्संगों का, संतों का सत्संग करने की सतत इच्छा अनेकों बार उन्हें पूज्यवर के पास खींच लाती थी। वे अक्सर गायत्री तपोभूमि मथुरा आते व पूज्यवर से सत्संग करते थे। उन्होंने कई बार प्रस्ताव रखा कि पूज्यवर अनेकों व्यक्तियों से अंशदान एकत्र करने के स्थान पर उनसे एक मुश्त दान 25 लाख रुपए जितना प्रतिवर्ष ले लिया करें ताकि उनका कार्य चलता रहे। पूज्यवर ने कई बार के प्रस्ताव के बाद एक ही जवाब दिया, यह ब्राह्मण की पूंजी है जिससे यह मिशन खड़ा किया है। इसमें जन जन की भागीदारी है। जिस दिन एक पूंजीपति के धन से यह संस्था चलने लगेगी, उस दिन मठ बनकर रह जाएगी। यह धन जो आप देना चाहते हैं, जिस भगवान से आपको मिलता है, उसी से हम ले लेंगे, पर करोड़ों व्यक्तियों के भाव भरे अंशदान के रूप में, ताकि यह संस्था जन जन की बनी रहे। भाव भरे शब्दों में बिरला जी कहा करते थे, मैंने गुरुदेव में पंडित जी में साक्षात ब्राह्मण के दर्शन किए हैं, क्योंकि उनका कोई कार्य कभी रुक नहीं सकता, क्योंकि स्वयं भगवान उनमें समाये हुए हैं। स्नेह से वे गुरुदेव को कभी कभी पंडित जी कहकर पुकारते थे। उन्होंने एक बार अपने मन की बात पूज्यवर से कही कि पंडित जी, जब मैं शरीर छोड़ूं तो आपकी वहाँ उपस्थिति चाहता हूँ। आपकी गोद में मेरे प्राण छूटे, यही मेरी इच्छा है। गुरुदेव ने मौन सहमति दे दी। जब अंतिम समय आया तब उनका टेलीग्राम आया था और गुरुदेव उनसे मिलने दिल्ली गए। संत भामाशाह सी उस दिव्यात्मा ने अपने प्राण पूज्यवर की गोद में ही छोड़े।
रंगनाथ मिश्र। पूज्य गुरुदेव के सम्मान में भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया। उस समय इस श्री रंगनाथ मिश्र भी तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के साथ शामिल हुए थे। उन्होंने पूज्य गुरुदेव के व्यक्तित्व और कर्तव्य पर एक आस्थावान अध्येता की तरह सुंदर ढंग से प्रकाश डाला। पूज्य गुरुदेव के संबंध में उनके इतने सुलझे विचार सुनकर परिजनों को प्रसन्नता हुई और उनकी आस्था का आभास मिला। कटक में शांति कुंज के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं से भेंट के दौरान अश्वमेध यज्ञों की श्रृंखला के अंतर्गत भुवनेश्वर और ब्रह्मपुर अश्वमेध यज्ञ के अवसर पर शांति कुंज के प्रतिनिधियों से वार्तालाप के क्रम में उन्होंने बतलाया कि वे जब वकील थे तब पहली बार पूज्य गुरुदेव से कैसे मिले, फिर कब कब उनकी गुरुदेव से भेंट हुई। उसी प्रवाह में उन्होंने कहा, शरीर छोड़ने के बाद भी पूज्य गुरुदेव जी एक बार मुझे मार्गदर्शन दे गए। पूछने पर उन्होंने बताया, वे किसी विषय में काफ़ी उलझे थे और हल न निकाल पाने से चिंतित थे। बैठे आँखें बंद हुई और लगा कि पूज्यवर सामने प्रकट हो गए हैं। उन्होंने मेरी चिंता के विषय का ज़िक्र करते हुए कहा, तुम्हें शक क्यों हो रहा है? और दो वाक्यों में उसका समाधान कर दिया। उनकी बात सुनकर शांति कुंज के समर्पित कार्यकर्ता डॉक्टर दत्ता ने प्रश्न किया, मान्यवर, यह स्वप्न या भ्रम भी तो हो सकता है। इस पर मानो श्री मिश्र के अंदर का चीफ जस्टिस जाग उठा और उन्होंने मेज ठोक कर कहा, नहीं, ऐसा नहीं है, मैं कहता हूँ यह सच है। डॉक्टर दत्ता ने कहा, हम भी इसे सच ही मानते हैं, पर वैज्ञानिक तो यह प्रश्न करेगा ही। तब वे बोले, उन्होंने जो समाधान दिया मैं उस निष्कर्ष पर पहुँच नहीं सकता था। साथ ही मैंने उस समाधान के साथ एक शक्ति संचार का भी अनुभव किया। ऐसा भ्रम या स्वप्न में नहीं हो सकता, यह सच है। श्री विश्वनाथ दास। सन उन्नीस सौ इकसठ बासठ की घटना है। उस समय उत्तर प्रदेश के महामहिम राज्यपाल श्री विश्वनाथ दास दर्शनार्थ मथुरा वृंदावन पहुँचे। जिज्ञासावश गायत्री तपोभूमि भी आए। पूज्य गुरुदेव ने उनका स्वागत किया। संस्था का परिचय देते हुए अपना लिखा साहित्य भेंट किया। श्री दास हिंदी ठीक से नहीं बोल पाते थे। उन्होंने अंग्रेजी में अपनी बात की, जिसका हिंदी रूपांतर पूज्य गुरुदेव के मित्र श्री दर्शन लाल अग्रवाल एडवोकेट ने किया। श्री दास ने अपने वक्तव्य में कहा, I have seen Lord Krishna in person today. आज मैंने व्यक्ति में भगवान श्री कृष्ण के दर्शन किए हैं।